मेरे पास में जो ओपनिंग्स आए हुए हैं जेप्टो वेयर हाउस कंपनी में, इसमें मेल फीमेल बहुत कैंडिडेट्स का हायरिंग है। सेकेंड थिंग, यहाँ पे हेल्पर का पोस्ट है, सुपरवाइजर का पोस्ट है and well data entry operator का पोस्ट है। मतलब तीन प्रोफाइल के लिए पर्सनली हायरिंग है, जिसमें हेल्पर है, उसके बाद सुपरवाइजर है, उसके बाद डेटा एंट्री ऑपरेटर है और ये तीनों प्रोफाइल के लिए अभी हायरिंग चल रहे हैं। जस्ट because आप लोग इन्फॉर्मेशन अच्छे से कलेक्ट कीजिए, उसके बाद में आप लोग नेक्स्ट प्रोसेस को फॉलो कर सकते हैं। याद रखिए, हमारे पास में जितने भी सारे जॉब्स के रिक्रूटमेंट्स आते हैं, वैकेंसीज आती है, वो टोटली फ्री होता है। मे बी उसमें कोई भी चार्जेस या फिर फीस वगैरह नहीं लगते हैं। तो ये जो भर्ती है बिल्कुल फ्री है, कोई पैसा या फिर कोई चार्ज नहीं लगेगा। ये नया वेयर हाउस का ओपनिंग्स होने वाला है। ये जो कंपनी है जेप्टो वेयर हाउस है, तो जेप्टो वेयर हाउस में दरअसल मल्टीपल ऑफ पोजीशंस के लिए हायरिंग चल रहा है। तो ये चीज़ों को समझना फर्स्ट ऑफ ऑल आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है। तो यहाँ पे जेप्टो वेयर हाउस में अभी हायरिंग्स कंटिन्यू चल रहे हैं, जिसमें male and female बहुत कैंडिडेट एलिजिबल है एंड मेल की यहाँ पे अठारह से चालीस साल तक के कैंडिडेट को लिया जाता है। वेल कोई अठारह इयर्स है या फिर चालीस इयर्स है, मे बी उसको भी लिया जाता है। तो अठारह से चालीस साल तक के कैंडिडेट कंपनी में चलते हैं, इसको लेकर के कोई दिक्कत नहीं है। सो यहाँ पे अगर भर्ती की बात करूँ तो अभी कंटिन्यू चल रहे हैं काम जो है जेप्टो वेयर हाउस में ग्रॉसरी के सामान को picking, packing, scanning, loading unloading का काम रहेगा। हेल्पर का खाने पीने का आदि का सामान रहता है, उसी को आपको packing, picking, scanning, loading unloading करना होता है जो हेल्पर है उनके लिए। लेकिन पोजीशंस अलग अलग है, उसके बारे में भी हम आपके साथ में शेयरिंग कर रहे हैं। लेकिन जो केवल आधार कार्ड वाले कम पढ़े लिखे लोग हैं, अनपढ़ लोग हैं, वो लोडिंग अनलोडिंग में लगेंगे। बाकी सभी पढ़े लिखे लोगों को अच्छा काम दिया जाएगा। तो ये भी चीज़ों को मेंशन किया गया है कि लोडिंग अनलोडिंग का छः सौ रुपये सैलरी कम है, बाकी अलग अलग डिफ्रेंसिएशन है। और ये हरियाणा लोकेशन में काम है। तो मैं एक ही चीज़ कहूँगा कि जो बिहार, झारखंड, उत्तर प्रदेश, उड़ीसा से है वो यहाँ पे आके सेटलमेंट्स हो सकते हैं, क्योंकि बहुत ही रिस्पॉन्सिबल पर्सन का ये प्रोजेक्ट है सूरज जादौन सर का। और जस्ट की इन्फॉर्मेशन समझना आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है। बस थंबनेल्स देख लिए और कहें कि टेंथ ट्वेल्थ पास का बीस हज़ार पेमेंट है, ऐसा नहीं होता, क्योंकि यहाँ पे मल्टीपल ऑफ पोजीशंस के लिए हायरिंग चल रही है। तो मल्टीपल ऑफ पोजीशंस के लिए यहाँ पे अलग अलग डिफरेंट टाइप ऑफ के सैलरी रहेंगे। तो यहाँ पे अगर कोई पिकर, पैकर, स्कैनर का काम करता है, उसका सैलरी चौदह हज़ार छः सौ रुपये इन हैंड रहेगा। लोडिंग अनलोडिंग का चौदह हज़ार रुपये इन हैंड है। डेटा एंट्री ऑपरेटर है, उसका सत्रह हज़ार प्लस ही रहेगा, वो इंटरव्यू के ऊपर डिपेंडेंट होगा, तो सेवनटीन थाउजेंड रुपीज़ प्लस रहेगा। ये इंटरव्यू के ऊपर रहेगा कि कहीं पहले से एक्सपीरियंस है या नहीं। अगर एक्सपीरियंस नहीं होगा, वो फ्रेशर्स होंगे, लेकिन उसको पूरा कंप्यूटर का अच्छे से नॉलेज होगा, तो डेफिनेटली उसका सैलरी सत्रह हज़ार प्लस बनेगा।
वही सुपरवाइजर है, उसका सुपरवाइजर का बीस हज़ार प्लस पेमेंट है, इसमें ट्वेंटी थाउजेंड प्लस है। एंड डिपेंड ऑन एक्सपीरियंस, अगर एक्सपीरियंस अच्छा है तो मे बी अर्निंग के चांसेस एंड अपॉर्चुनिटीज़ भी बेहतरीन ही होंगे। राइट now यहाँ पे ओवर टाइम एक सौ दस रुपये प्रति घंटा है। ये over time as for company में काम के ऊपर डिपेंडेंट होता है, लेकिन यहाँ पे सुपरवाइजर का जो प्रोफाइल होने वाला है उसका यहाँ पे बीस हज़ार प्लस पेमेंट ही रहेगा। यहाँ पे मेल का पोस्ट है एक सौ पचास कैंडिडेट का और फीमेल का पोस्ट है सौ कैंडिडेट का। सेम डे ज्वाइनिंग प्रोसेस है। इंटरव्यू और जॉब लोकेशंस यहाँ पे मेंशन है। Indo Space Industrial Park, village Luhari, Jhajjar, Haryana, Pataudi, ये लोकेशन मेंशन ऑलरेडी किया गया है। हेली मंडी के पास आके कॉल करना है। और यहाँ पे सभी लोग यू पी बिहार से आ रहे हैं। पहले दिल्ली आए, वहाँ से गुड़गांव बस अड्डा, वहाँ से पाटौदी आए या दिल्ली से लोकल ट्रेन से पाटौदी आ सकते हैं। ड्यूटी आठ घंटे की शिफ्टिंग है और ये जो प्रोजेक्ट अभी हैंडल कर रहे हैं सूरज जादौन सर कर रहे हैं, तो यहाँ पे आप लोग उनसे कोऑर्डिनेशन कर सकते हैं क्योंकि प्रोजेक्ट उनका है तो वो अच्छे तरीके से आपको एक्सप्लेनेशन करेंगे और समझाएंगे। Thank you so much.